इंद्र जयों और इसकी इतनी मात्रा और ये हर घर में मिलने वाला बादाम जो की आसानी से मिल जाता है और ये भूना हुआ चना चना ये भी छिलके वाला जो अच्छी तरह से भूना हो इसको करना क्या है कि इसको तीनों को एक साथ मिक्स कर लेना है कूट लेना है पीस लेन लिजे और एक चम्मत फिर पूरे दिल में खाना खाने के बाद एक चम्मत सिर्फ इसको लेना है और इससे पुरानी से पुरानी सूगर हो चाहे वो यंग लोग को हो या बुढ़े बुजोर किसी को भी हो उसके लिए ये इंद्रजाओं बादाम और चना जिसका ये मिसरन इस सर्तिया आपकी सूगर गायब हो जाएगी इस नुख्षे को आप जरूर एक बार आजमाएं कुछ नहीं आपका लगता है अगर आपको फायदा करें तो आप इसको जरूर अपना है एक बात और सुनिए मैं कोई डाक्टर या बैद नहीं हूँ जो मैं आपको इस तरह की सलाह दे रहा हूँ मैंने इस नुख्षे को परखा है देखा है हमारे घरों में लोगों ने इस्तिमाल किया उससे उसको फायदा हुआ तो इसलिए मेरा भी एक फर्ज था कि आप तक इस बात को पहुंचाई जाए और ये साधारन सा नुख्षा अपनाईए और अपने परिवार और अपने घर से सूगर को भगाईए नमस्कार